तो दोस्तों बैंक की तरफ से यहाँ पे बहुत सारे यहाँ पे रिक्रूटमेंट निकल रहे हैं वन बाय वन। तो यहाँ पे अभी जो IDFC First Bank है, जो कि इंडिया का फास्टेस्ट ग्रोइंग बैंक है अभी, उसकी तरफ से यहाँ पे रिक्रूटमेंट निकली हुई है। पोस्ट है आपका एसोसिएट रिलेशनशिप मैनेजर की, और जो सैलरी आप यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं वो है सिक्स लाख। सैलरी है जो वेरी करेगी आपके एक्सपीरियंस, आपके स्किल्स के बेस पे। बात करते हैं जॉब लोकेशन की, ये अक्रॉस इंडिया रहने वाली है। ओके, सो इसमें कौन कौन अप्लाई कर सकता है वो देख लेते हैं। तो इसमें कोई भी ग्रेजुएट किसी भी स्ट्रीम से इजीली अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि अगर आपके पास डिग्री है, आपने डिग्री कंप्लीट कर दी है, तो आप लोग यहाँ पे एलिजिबल रहने वाले हैं। तो 2024 बैच और उसके बिलो बैचेस यहाँ पे एलिजिबल रहेंगे, वो लोग इसमें इजीली अप्लाई कर सकते हैं। और एक्सपीरियंस और फ्रेशर्स दोनों ही यहाँ पे एलिजिबल रहने वाले हैं। अगर आपको जीरो से टू ईयर ऑफ का एक्सपीरियंस है तो आपके लिए यहाँ पे प्लस रहने वाला है, लेकिन फ्रेशर्स यहाँ पे एलिजिबल रहने वाले हैं। बात करते हैं स्किल्स की, तो स्किल्स यहाँ पे बेसिक सी स्किल्स की रिक्वायरमेंट है, जो कि है strong analytical skills, attention to details, उसके बाद good communication skills and team skills. ठीक है, तो ये बेसिक सी की स्किल्स रिक्वायरमेंट रहती हैं कोई भी कंपनीज में। गुड कम्युनिकेशन स्किल्स, आप कोई भी कंपनी में चले जाएं, किसी भी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं तो आपके यहाँ पे कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी होनी चाहिए। बात करते हैं next, flexibility and adaptability. So जो भी वर्क आपको यहाँ पे दिया जाएगा आप फ्लेक्सिबल होने चाहिए वो वर्क को करने से रिलेटेड। ओके, सो अप्लाई कैसे करना है आप लोगों ने, अप्लाई बहुत ही सिंपल है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग इजीली अप्लाई कर सकते हो। तो जैसे लिंक पे क्लिक करोगे you will be directed to job for freshers dot co dot in website. आपको यहाँ पे सारी डिटेल्स मिल जाएगी ए टू जेड। आप यहाँ से रीड आउट कर लेना। And here when scroll down यहाँ पे आपको दिख जाएगा how to apply for IDFC First Bank, and यहाँ पे आपको मिल जाएगा link, just click on click here to apply to apply for this position. उसके अलावा you guys can join our Telegram group and WhatsApp group, वहाँ पे हम आप लोगों के लिए यहाँ पे बहुत सारी यहाँ पे जॉब अपॉर्चुनिटीज लेके आते रहते हैं। ओके, सो देख लेते हैं कि अब आप कैसे अप्लाई करना है। Just click on click here to apply, so you will be redirected to the official page. ठीक है, तो यहाँ पे आपको सारी डिटेल्स मिल जाती है और यहाँ पे आपको क्या करना है, अप्लाई नाउ पे क्लिक कर लेना है। ठीक है, तो आपके सामने ऐसा पेज ओपन होगा। पहले आपको यहाँ पे अपनी मेल आईडी फिल करनी है, I agree पे क्लिक करके नेक्स्ट पे क्लिक कर लेना है। तो जैसे नेक्स्ट पे क्लिक करोगे, नेक्स्ट है वन बाई फोर है आपको, यानी कि टोटल फोर स्टेजेस यहाँ पे आपके हैं। पहला आपका यहाँ पे आपको अपना रिज्यूम अपलोड करना है। ठीक है, मेक श्योर रिज्यूम आपने अपडेट कर लिया हो अपने जो भी जॉब की रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से। एंड यहाँ पे अपना रिज्यूम अपलोड करने के बाद नेक्स्ट है आपका यहाँ पे अपना नेम वगैरह फिल करना होगा। उसके बाद आपका यहाँ पे मोबाइल नंबर रहेगा, उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर लेना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद है मैरिटल स्टेटस, उसके बाद आता है डेट एंड पैन। ठीक है, नेक्स्ट है आपका डेट ऑफ बर्थ, तो यहाँ पे आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेनी है। नेक्स्ट है आपका ऐड नेशनल आइडेंटिफायर। ठीक है, तो यहाँ पे आपको अपना पैन नंबर यहाँ पे जो ऐड करना होगा, जो कि हर कंपनी की यहाँ पे रिक्वायरमेंट रहती है। पैन नंबर नहीं बनाया तो बना लेना, बहुत इजी प्रोसेस है, ऑनलाइन इजीली अप्लाई कर सकते हो पैन के लिए। उसके बाद within forty eight to seventy two hours में आपके जो है मेल आईडी पे भी पैन नंबर आ जाएगा और एक हफ्ते के अंदर अंदर आपको जो है पैन नंबर असाइन भी हो जाएगा। ठीक है, आपके घर में पहुंच जाएगा। अगर आपने पैन नंबर के लिए नहीं अप्लाई किया तो अप्लाई कर लेना, उसके बाद आप ये फॉर्म फिल कर सकते हो। और आपके पास ऑलरेडी पैन नंबर है तो आपको क्या करना है, ऐड यहाँ पे क्लिक कर लेना है।
उसके बाद यहाँ पे आपको नेशनल टाइप पे आपको परमानेंट अकाउंट नंबर जो कि पैन है वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको पैन नंबर यहाँ पे फिल कर लेना है। इशू डेट, ठीक है, अगर ये फिल करना है तो कर सकते हो, वरना छोड़ भी सकते हो क्योंकि ये मैंडेटरी नहीं है। उसके बाद आपको डन पे क्लिक कर लेना है यहाँ पे पैन नंबर डाल के। उसके बाद आपका करंट एड्रेस, तो यहाँ पे एड्रेस वगैरह फिल कर लेना है आपको। एजुकेशन में अपने एजुकेशन बैकग्राउंड यहाँ पे ऐड कर लेनी है, जो भी आपका एजुकेशन बैकग्राउंड है। यहाँ पे आपको इंस्टीट्यूट नेम, यूनिवर्सिटी नेम, जो भी आपका कॉलेज का नेम है, जब आपने स्टार्ट किया था, लास्ट डेट जो भी आपने यहाँ पे अपना कॉलेज कंप्लीट किया हुआ है, कॉलेज कंट्री यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना, इंडिया, कॉलेज सिटी जो भी आपकी सिटी रहेगी, स्कूल नेम यहाँ पे अगर सिलेक्ट कर लेना। उसके बाद आपको यहाँ पे डन पे क्लिक कर लेना है। एक्सपीरियंस है तो आपको यहाँ पे एक्सपीरियंस फिल कर लेना है। If fresher choose zero, ठीक है, अगर आपको ईयर यहाँ पे आपको क्या करना है, अगर फ्रेशर है तो जीरो यहाँ पे लिख लेना है, मंथ पे भी यहाँ पे जीरो सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ पे मेंशन किया गया है कि फ्रेशर प्लीज चूज जीरो, ठीक है, चूज आपको यहाँ पे जीरो करना होगा, तो इट मीन्स कि यहाँ पे फ्रेशर्स भी इजीली अप्लाई कर सकते हैं। Current C T C, expected C T C आपके लिए रिक्वायरमेंट नहीं रहेगा as a fresher, experience candidate यहाँ पे डाल सकते हैं। प्रिफर्ड लोकेशन जो भी आपकी, आप यहाँ पे प्रिफर्ड लोकेशन में देख लेना कि add up to the three cities and comma separate with Mumbai, जो भी यहाँ पे ऑफिसेज रहेंगे, जो भी I D F C bank है आप चेक कर लेना, आपके अगर स्टेट में अगर ये ऑफिसेज हैं तो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो, जैसे कि हैदराबाद, आई थिंक सारे स्टेट में यहाँ पे I D F C bank के यहाँ पे ऑफिसेज होंगे, तो आप यहाँ पे अपने इस जो भी स्टेट है आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। नेक्स्ट रहता है आपका एक्सपीरियंस, तो आपका यहाँ पे ऐड एक्सपीरियंस पे अगर आपके एक्सपीरियंस है तो वो ऐड कर लेना है, अदरवाइज आपको छोड़ देना है। उसके बाद आता है आपका स्किल सेक्शन, बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है। ऐड स्किल पे क्लिक करोगे तो जो भी आपकी स्किल्स हैं यहाँ पे आप फिल कर सकते हो, जैसे कि good communication, good leadership quality. उसके अलावा डिस्क्रिप्शन में आपको डिस्क्राइब करना होता है कि आपके पास ये स्किल्स हैं, तो आप कैसे डिस्क्राइब करोगे कि आपके पास ये स्किल्स वाकई में ही हैं, आप यहाँ पे फेक नहीं कर रहे हो, यहाँ पे आप जेन्युइन हो, तो आपको यहाँ पे डिस्क्राइब करके बताना होता है। जैसे कि अगर आपके पास टाइम मैनेजमेंट स्किल्स है, लीडरशिप स्किल्स है, तो आप बोल सकते हो कि यहाँ पे आपने कोई पार्टिसिपेशन किया हुआ है या कोई आपने यहाँ पे ऑर्गेनाइज किया हुआ है इवेंट इन कॉलेजेस, तो वहाँ पे आपको जो है लीडरशिप क्वालिटीज़ इस टाइप के यहाँ पे दिख जाती है, तो वो चीज़ आप यहाँ पे डिस्क्राइब करके लिख सकते हो। उसके बाद डन पे क्लिक कर लेना है, उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर लेना है। नेक्स्ट रहेगा आपका एप्लीकेशन क्वेश्चन, तो यहाँ पे आपको कुछ क्वेश्चंस दिख जाएंगे, तो यहाँ पर आपको इनको आंसर करना होगा as per convenience. Have you ever had an F I R, तो आपके पास नहीं होगा ऑलरेडी, तो आपको नो करना है यहाँ पे। What was your previous performance, ठीक है, अपनी कंपनी के हिसाब से आप यहाँ पे एन ए कर लेना क्योंकि आप फ्रेशर हो तो आपके लिए एप्लीकेबल नहीं रहेगा। Do you have an immediate relevant family हो गए वर्किंग, अगर आपके कोई फैमिली या रिलेटिव्स अगर I D F C bank में वर्क कर रहे हैं तो आप यहाँ पे यस कर सकते हो, अदरवाइज नो कर लेना। Are you currently enrolled in under, ठीक है, यहाँ पे नो कर लेना। अगर आपने कभी जी एस टी वगैरह में इनरोल किया तो यहाँ पे यस कर सकते हो, वरना आपको नो करना होगा। Do you currently hold directorship in of any company, यहाँ पे नो कर लेना। Are you currently engage in business, no. Are you currently, ठीक है, फ्रीलांसिंग वगैरह अगर आप कर रहे हो तो यहाँ पे यस कर लेना। तो मोस्टली फ्रीलांसिंग वगैरह को यहाँ पे जॉब नहीं प्रोवाइड की जाती है कंपनी की तरफ से, तो आई विल सजेस्ट कि यहाँ पे नो ही आप यहाँ पे टिक करें। Are you willing to resign for the position, अगर आप सिलेक्ट हो जाते हो तो यहाँ पे, ठीक है, अगर यहाँ पे बोला जा रहा है कि अगर आप जैसे कि मान के चलो फ्रीलांसिंग वगैरह यहाँ पे कर रहे हो तो यहाँ आपसे पूछा जा रहा है कि अगर आप यहाँ पे वर्क करने, अगर मान के चलो सिलेक्ट हो जाते हो तो आप यहाँ पे रिजाइन कर लोगे, यानी कि आप यहाँ पे कोई फ्रीलांसिंग या ऐसा कोई बिजनेस वर्क नहीं करोगे, तो आपको यहाँ पे यस करना होगा।
ठीक है। अदरवाइज अगर आपने नो में की है तो यहाँ पे आप नो यहाँ पे क्लिक कर लेना, ठीक है। यहाँ पे अंडरस्टैंड यहाँ पे एग्री कर लेना, यानी कि आपने कोई भी यहाँ पे इन्फॉर्मेशन जो है फॉल्स इन्फॉर्मेशन यहाँ पे प्रोवाइड नहीं करी हुई है। आई कंफर्म, ठीक है, I agree कर लेना यहाँ पे। उसके बाद है are you open to fields और सेल्स, ठीक है, तो यस यस आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा, क्योंकि ये आप फ्लेक्सिबल रहनी चाहिए। एज इस केस में ऑलरेडी मेंशन है कि आपको यहाँ पे फ्लेक्सिबिलिटी यहाँ पे आपको प्रोवाइड करनी होगी, यानी कि जो भी आपको वर्क दिया जाएगा वो आप यहाँ पे फ्लेक्सिबल होनी चाहिए करने के लिए, तो आप यहाँ पे यस सेलेक्ट कर लेना। Do you have any previous work experience, और आप फ्रेशर्स पे सिलेक्ट कर लेना। टू व्हीलर है आपके पास, अगर है तो यस कर लेना, वरना नो कर लेना। Do you have a two wheeler driving licence है तो यस कर लेना, वरना नो कर लेना। Are you open to relocate within a state, अगर आप विद इन ए स्टेट अगर आप रिलोकेट करने के लिए आप रेडी हैं तो आप यहाँ पे यस कर लेना, क्योंकि अगर जो डिस्ट्रिक्ट है आपका मे बी वहाँ पे जो IDFC bank का वहाँ पे ऑफिस ना हो, ठीक है, तो आपके स्टेट में यहाँ पे जरूर होगा, तो आप वहाँ पे यस पे क्लिक कर लेना। How many year of experience you have, यहाँ पे फ्रेशर पे सिलेक्ट कर लेना, यहाँ पे फ्रेशर में कर लेना, फ्रेशर, ठीक है, जो भी आपको यहाँ मिल रहा है तो सारा यहाँ पे आपको फ्रेशर कर लेना है। और जो करंट एज, तो यहाँ पे इसे अप टू थर्टी टू ईयर्स वाले में कर लेना, ठीक है, यानी कि जीरो से लेकर अप टू थर्टी टू ईयर्स है। अगर अबव थर्टी थ्री ईयर्स है तो यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना। Have you worked IFDC bank earlier, no, यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। एटीन मंथ कूलिंग पीरियड, ठीक है, तो यहाँ पे आपको ऐसे सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट कर लेना है। नेक्स्ट में आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको अपना डॉक्यूमेंट यानी कि Resume अपलोड करना होगा यहाँ पे आपको, एंड यहाँ पे कवर लेटर भी अपलोड करना होगा। कवर लेटर आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, वहाँ से आप फ्रीली जो है डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हो, जस्ट माइनर चेंजेस करने होते हैं। अगर नहीं मिल रहा है तो कवर लेटर नीचे कमेंट कर देना, मैं आप लोगों के साथ जो है लिंक शेयर कर दूंगा कवर लेटर का, आप डायरेक्टली उसको यूज़ कर सकते हो, ठीक है। थोड़ा बहुत चेंजेस आपको करने पड़ेंगे तब आप उसको यूज़ कर लेना। उसके बाद है आपका यहाँ पे फोटो आपको यहाँ पे अपलोड करनी होगी। उसके बाद आपका आता है एग्री, एग्री पे क्लिक करके यहाँ पे आपको फुल नेम आपको लिखना होगा और सबमिट पे क्लिक करके आपको एप्लीकेशन सबमिट कर देना है। तो ये बेसिक सा सिंपल प्रोसेस है। एप्लीकेशन फॉर्म ऐसे आपको यहाँ पे फिल करना होता है। सारे जो भी यहाँ पे जॉब्स अपडेट प्रोवाइड करते हैं उसमें बेसिक से यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने का यहाँ पे ऑप्शन रहता है। अब यहाँ पे बहुत सारे लोग यहाँ पे कमेंट भी रहते हैं, कोई क्वेश्चंस भी रहते हैं कि भाई हम अप्लाई तो करते हैं लेकिन कोई रिस्पॉन्स नहीं आता कंपनी की तरफ से। तो जैसे कि मैंने पहले आप लोगों को बोला है कि जो भी कंपनी के यहाँ पे तरफ से यहाँ पे रिस्पॉन्स आता है वो टाइम लेता है, थोड़ा सा आपको थोड़ा पेशेंस रखना होगा। कभी कभी यहाँ पे दो हफ्ते में, तीन हफ्ते में, कभी कभी चार हफ्ते में भी यहाँ पे आपको कंपनी की तरफ से रिस्पॉन्स मिल सकता है। अभी बहुत सारे लोगों को विप्रो, एसेंचर की तरफ से यहाँ पे, जोहो की तरफ से यहाँ पे जो है मेल वगैरह आने लगे हैं और कुछ लोगों का यहाँ पे इंटरव्यू मेल भी शेड्यूल हो चुका है जोहो के साथ। All the best all the candidates जिनको अभी यहाँ पे मेल आ चुके हैं और जिनको नहीं आए थोड़ा वेट कर लेना और अप्लाई करते रहना है जॉब में। ऐसा नहीं कि दस जॉब में अप्लाई करी तो नहीं करना है, उसके बाद मेल नहीं आ रहा है, रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है, ऐसा नहीं करना है। रेगुलरली अप्लाई करते रहना है क्योंकि कंपटीशन अभी बहुत ज़्यादा है। आप दस जॉब में अप्लाई कर रहे हो, यहाँ पे थाउजेंड प्लस कैंडिडेट्स हैं जो कि रेगुलरली यहाँ पे हंड्रेड प्लस कंपनीज में अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ पे कम्पीट करना होगा थाउजेंड प्लस कैंडिडेट से क्योंकि you are applying in off campus. Okay, तो हार्डवर्क करते रहें, आपको भी रिस्पॉन्स जरूर आएगा। बस अपना Resume जो है अपडेट करते रहना अपने जॉब के रिक्वायरमेंट के हिसाब से। और अगर कोई हेल्प चाहिए तो आप डायरेक्टली कनेक्ट भी कर सकते हो on one to one resume building session. उसके अलावा अगर आपके कोई क्वेरीज है, कोई क्वेश्चन है तो कमेंट करके जरूर बता देना। And if you find this information useful please like and subscribe to YouTube channel and I will see in the next video. Till then take care, stay safe and keep applying for job. All the best, bye bye.